जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके साथ ऐसी टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिस टिप्स का उपयोग आप करेंगे तो एक अच्छी और स्मार्ट हाउसवाइफ बन सकती हैं। टिप्स वन, हम जब भी पालक की कोई सब्ज़ी बनाए या पालक की कई तरह की रेसिपी बनाए तो पालक को उबालते समय एक चम्मच चीनी डाल दे। पालक का हरा रंग बना रहेगा, इससे पालक की बनी रेसिपी देखने में भी अच्छा लगेगा। टिप्स टू, जब भी आप दाल को फ्राई करें तो उसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दें। इससे दाल बहुत ही टेस्टी बनेगा और सबको बहुत ही पसंद आएगा। टिप्स थ्री, हम जब भी पापड़ या चिप्स को डब्बा में स्टोर करके रखते हैं तो कुछ समय बाद बदबू आने लगता है। तो ऐसे में आप चिप्स और पापड़ के डब्बे में सूखी लाल मिर्च डाल दें। ऐसा करने से चिप्स और पापड़ लंबे समय तक खराब नहीं होगा। अब देखते हैं टिप्स नंबर फोर, जब हम पूड़ी को बेलकर तलते हैं तो पूड़ी तेल सोख लेता है। ऐसे में आप पूड़ी को बेलने के बाद एक प्लेट में निकालकर आधे घंटे के लिए फ्रीज में रख दें और फिर आधे घंटे बाद फ्रिज से निकालकर पूड़ी तले। इससे पूड़ी तेल नहीं सोखेगा। आप हरी सब्ज़ी उबाल रहे हैं और अगर चाहते हैं हरी सब्ज़ी का रंग नहीं बदले, हरा ही रहे, तो आप सब्ज़ी उबालते समय थोड़ा सा नमक पानी मिलाकर डाल दें। ऐसा करने से सब्ज़ी का रंग नहीं बदलेगा। अब देखते हैं टिप्स सिक्स, जब कभी हम सूखी सब्ज़ी बनाते हैं और ऐसे में सब्ज़ी में नमक ज़्यादा हो जाए तो आप एक चम्मच बेसन को भून लें और सब्ज़ी में डाल दें। ऐसा करने से सूखी सब्ज़ी का नमक कम हो जाएगा और सब्ज़ी खाने में भी अच्छा लगेगा। टिप्स नंबर सेवन, अगर आप सौंफ का उबला हुआ पानी पीते हैं तो इससे आपका रंग साफ और गोरा होगा। टिप्स एट, जो भी औरतें मोटापे का शिकार होती है वो मोटापा कम करने के लिए अपने घर का काम कर सकती है और अपने डाइट में शिमला मिर्च और खीरा का सेवन कर सकती है।
टिप्स नंबर नाइन, अगर ज़्यादा खाना खा लेने की वजह से पेट खराब जैसा लगने लगे तो आप ऐसे में अदरक चबाकर खा लें, इससे आपको अच्छा आराम मिल जाएगा। टिप्स नंबर टेन, अगर सूखी खांसी ज़्यादा हो रहा है तो एक चम्मच शहद और चार से पाँच काली मिर्च मिलाकर खाएं, इससे खांसी से आपको अच्छा आराम मिल जाएगा। टिप्स एलेवन, रात को सोने से पहले अगर आप चाय पीते हैं तो यह आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है, इससे यूरिन का इन्फेक्शन हो सकता है, तो आप रात को सोने से पहले चाय पीने से बचें। टिप्स ट्वेल्व, सीने में जलन की समस्या हो रही है तो प्याज के रस में नींबू निचोड़ कर पी ले, इससे सीने में जलन से आराम मिलेगा। टिप्स थर्टीन, आप सुबह को खाली पेट खीरा ज़रूर खाएं, इससे आप कम बीमार पड़ेंगे, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। टिप्स नंबर फोर्टीन, आपको अगर शरीर के किसी अंग में दर्द है तो आप सरसों तेल लगाकर मालिश करें, इससे आपको दर्द से आराम मिलेगा। टिप्स फिफ्टीन, आपको बालों की लंबाई बढ़ाना है तो नारियल के तेल में आंवला पाउडर मिला ले और बालों की जड़ों में मसाज करें, इससे आपका बाल बढ़ने लगेगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह सारे टिप्स अच्छी लगी हो। आप इन टिप्स का उपयोग करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहेगी। Thank you. जय माता।